तो SELF MOTIVATION के बारे में बात कर रहे थे, तो उसके आ, उसको पहले समझना है SELF MOTIVATION क्या है। SELF MOTIVATION मतलब अपने आप को खुश रखना, हैप्पी रखना, मतलब अपने आप को खुश करने के लिए किसी के ऊपर निर्भर नहीं रहना कि वो ऐसा कुछ करे कि हम खुश हुए, हैप्पी हुए हो, मतलब किसी के एक्टिविटी से आप खुश रहने का इच्छा ना रखें, खुद को खुश रखें। उसके लिए कुछ चेंजेस अपने एक्टिविटीज़ में लेना होगा, सोच में लेना होगा। वो ये है कि इन्वॉल्वमेंट, मोटिवेशनल SELF MOTIVATION के लिए क्या है, सेल्फ इन्वॉल्वमेंट। आपको किसी ना किसी एक्टिविटीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व करना होगा, जिसमें भी आपका रुचि है, जो भी आपका टेस्ट के अकॉर्डिंग है, चाहे वो आपका रीडिंग हो, डांसिंग हो, स्केचिंग हो, ड्राइंग हो, सिंगिंग हो, गार्डनिंग हो, कुछ आप डीआई बनाएँ, घर के जो वेस्ट मटेरियल है उससे अपने टैलेंट को उसके ऊपर उभारे। देखिए, SELF MOTIVATION के लिए कोई भी एज नहीं है। आप नहीं कह सकते कि आप इतने साल के हो गए, अभी हम क्या ये सब कुछ करेंगे, अभी तो हमारा ऐसा नहीं। ऐसा करने से इसका मतलब है कि आप अभी भी अपने वैल्यू देना नहीं सीखे हैं, नहीं जान पाए कि आपको क्या चाहिए। आपको दूसरा आपको खुश करे उसका इंतज़ार ना करके आप खुद को खुश रखिए। क्यों अपने आप को आप दूसरे के हवाले कर देंगे कि वो मेरे को खुश रखे? <clears throat> ठीक है ना। जब तक आप इस बात को, चाहे आप हो हम हो, अच्छे से समझ ले, तो उससे क्या है ना कि बहुत स्ट्रेस जो है <clears throat> जो है वो हट जाता हमारे लाइफ से या रहता ही नहीं। देखिए, कोई भी प्रॉब्लम वो आएगा, कौन प्रॉब्लम कब आएगा, कैसे आएगा, कितना बड़ा होगा, कितना छोटा होगा, वो बात की बात है। अपने ऊपर जो भी प्रॉब्लम आता है वो उसको आप हम लोग सेल्फ हैंडल करते हैं, सेल्फ सॉल्व करते हैं। हो सकता है कुछ टाइम टेकिंग होता है, तो इस इसके मतलब क्या है कि आप अपने आप को मोटिवेट रखेंगे किसी भी एक्टिविटीज़ के द्वारा, तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो हमेशा बरकरार रहेगा। अपने आप को आप एज के हवाले मत करिए। अभी हम लेटेस्ट एक न्यूज़ देख रहे थे, कोई मैडम उषा चंदा है, 75 इयर्स ओल्ड की है, उन्होंने अभी पीएचडी किया है, वो मैसूर से है, वो अभी ग्रैंड मदर है। बट तो ये क्या है, ये एक बहुत बड़ा माने क्या बोलना चाहिए, सोच है, मतलब क्या बोलना चाहिए कि अपने आप को कितना कितना अच्छे से वो प्यार करती है, अपना वैल्यू देती है।
आपको बहुत बाधाएँ आएगा, चाहे आप कुछ जैसे आपको इच्छा हो रहा है ड्राइंग, आप जाइए ड्राइंग पेंसिल ले आइए, पेन ले आइए, ब्रश ले आइए, खरीद के लाइए, बैठ के करिए, ड्राइंग कॉपी ले आइए। आपको बहुत बहुत बाधा आएगा, कोई कुछ बोलेंगे, घर के लोग ही आपको बोलेंगे अरे क्या ये सब उम्र में कर रहे बच्चे जैसा, आपको सुनना नहीं है, आपको अपने काम करना है, अपने आप को खुश रखने के लिए। अपने ऊपर ध्यान रखिए, अपने शरीर के ऊपर ध्यान रखिए। जैसे आपको कुछ ब्यूटी टिप्स लेना है, आजकल तो कितना पार्लर में से कांटेक्ट करिए, घर में बुला लीजिए, अब नहीं जा पा रहे, घर में आके आपका हाथ पैर का भी देखभाल हो जाएगा, क्योंकि कुछ एज के बाद जैसे नेल वगैरह नहीं कर पाते हैं तो वो सब। तो मेरा कहने का मतलब है आपको इनिशिएटिव लेके अपने आप को खुश रखना होगा, ये है सेल्फ एम्पावरमेंट। हम हमेशा दूसरे के आश्रय में नहीं वो कर सकते हैं कि और किसी के इंतज़ार कर रहे हैं, वो फ़ोन करेगा, वो मेरे से बात करेगा, तभी हमारा मूड हैप्पी हो जाएगा। इसका मतलब लोग हमको चाहते हैं, लोग हमको याद करते हैं, लोगों को, लोगों का मेरा ज़रूर, ये सब सोच अब नहीं रखना है। ये जब तक आप रखेंगे तब तक अपने आप को हैप्पी नहीं कर सकते। और अपना जब तक आप ये सोच बाहर वाले को बता देंगे कि हम, तुम हमको हैप्पी रखने से मैं हैप्पी रहूँगा, ये रहूँगी, नहीं तो मैं बहुत दुखी, तो ये आपका वीक पॉइंट है। आप अपना वीक पॉइंट को किसी को जाहिर मत करने दीजिए, आप जाहिर मत करिए किसी के सामने अपना वीक पॉइंट। क्यों नहीं आप अपने आप को खुश रख सकते हैं? आजकल तो बहुत एडवांस ज़माना हो गया, कॉल करने से व्हीकल आ जाता है घर में, आप उसमें बैठ के थोड़ा आउटिंग करके आ जाइए, थोड़ा मार्केटिंग शॉपिंग करके आइए या घूम के आ जाइए, अपने मनपसंद कुछ चीज़ खरीद के लेके चले आइए। कहने का मतलब ये है कि अपने आप को आप किसी ना किसी तरीके से आपको इन्वॉल्व रखना है। कोई अच्छे से कुछ कर दिया it's okay, नहीं किया दैट और फिर भी वो ओके, कोई बात नहीं। हम लोग कभी कभी सोचते हैं ना कि चलो आ, कोई हमने उसके लिए इतना किया, जब उनका ज़रूरत था वो मेरे को अपना ये किया, वो सब नहीं, कुछ नहीं, दोनों तरफ का होता है हर हर चीज़। आपको भी तो मन से इच्छा होता है ना कि कोई आ, आप करते हैं किसी के लिए कुछ, इसका मतलब आप वो करना चाहते हैं, उसमें आपका भी स्वार्थ है क्योंकि उससे आपको हैप्पीनेस मिलता है। आपको एक इन्वॉल्व है कि हम उनके आ, जो डिसीजन में अपने आप को इन्वॉल्व कर दिए, वो मेरे को मान रख रहा है। ये कुछ कुछ टेंडेंसी टिपिकल होता है ह्यूमन बीइंग्स में, सभी में होता है कम बेसी, तो वो सबसे हट जाना है। वो सब दुख का बहुत मेजर कारण, स्ट्रॉन्ग रूट है अनहैप्पी रहने का। तो वो सबसे हट के अपने आप को इन्वॉल्व करिए एक्टिविटीज़ में, कुछ भी करिए जिसमें खुशी हो। हर कुछ थोड़ा थोड़ा काम करके देखिए, नर्सरी चलिए, प्लांट वगैरह खरीद के ले आइए, नहीं भी खरीद के तो घूम के आइए, अब एक बार जाके देखिए नर्सरी जाने से कितना मन खुश हो जाता है, पेड़ पौधे लगता है आके आपसे बात करते हैं।
तो यही हमको बताना, हम आप लोग यदि आप लोग को और भी जानकारी चाहिए कि किस तरीके से आप बिज़ी रह सकते हैं, तो मैं एग्जांपल भी आप लोग को दूंगी। कुछ वीडियोस मेरा है, मैं उसको अभी वीडियोस पे रख के आपको बताऊंगी कि आप क्या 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 कर सकते हैं। बहुत ऐसा कोई नहीं कि हर इंसान में कुछ ना कुछ, सब में कुछ ना कुछ टैलेंट है। स्कूल में पढ़ा सक, स्कूल में नहीं पढ़ाई, घर में ही बच्चे पढ़ा सकते हैं, ट्यूशन में पढ़ा सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि एज हो गया तो आप मंदिर में ही जा सकते हैं, पूजा पाठ, ऐसा कोई कहीं पे भी लिखा नहीं है। ये लोग थोप देते हैं, वो आपके ऊपर है, आप जिसमें खुश रहते हैं। कोई कोई लोग उसी में भी खुशी रहता है, परंतु तो वो अपने आप को इन्वॉल्व करने का नहीं, अपने आप को हैप्पी रख, वो एक आदत है, वो एक ड्यूटी टाइप का निभाते हैं लोग रूटीन वाइज। मेरा कहना है सेल्फ इन्वॉल्वमेंट आप यदि रखेंगे अपने लाइफ में, एक सर्टन एज के बाद बच्चे बड़े हो जाते हैं, बाकी लोग सब अपने अपने काम में बिज़ी हो जाते हैं, आपका डिमांड रखता है कि बात करे कोई आके बैठे, ये सब एक्सपेक्टेशन मतलब एकदम ज़ीरो रख देना है, तभी हम हैप्पी रह सकते हैं, खुश रह सकते हैं। बाकी जिनको जो करना वो करेंगे, नहीं कर, करेंगे तो नहीं करें, ठीक है। आपको खुद को खुश रखने के लिए आपको खुद को किसी न किसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व रखना है। Okay friends, thank you.